अगर आप लोग INSTAGRAM यूज़ करते हो और यहाँ पे आपका जो डेटा होता है वो बहुत ज़्यादा खर्च होता है, तो आप लोग अगर ऐसा चाहते हो कि अपना डेटा भी सेव कर लो और INSTAGRAM को यूज़ भी कर पाओ, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको उन सारे प्रोसेस को बताऊंगा जिसके माध्यम से आप लोग अपना डेटा सेव कर सकते हो और आसानी के साथ INSTAGRAM यूज़ कर सकते हो और उसके लिए आपका ज़्यादा डेटा खर्च भी नहीं होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना INSTAGRAM को ओपन कर लेना है और उसके बाद यहाँ पर जो प्रोफाइल का ऑप्शन सबसे नीचे आपको दिखाता है वहाँ पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको एक मेनू बार का ऑप्शन आता है जो सबसे ऊपर टॉप में राइट साइड में होता है, वहाँ पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन आता है सेटिंग्स का, तो आपको यहाँ पे सेटिंग्स को ओपन कर लेना है। इसको जब आप लोग ओपन करेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आप लोगों के लिए यहाँ पे दिखाई देते हैं, update messaging, follow and invite friends. तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है अकाउंट का, तो आप लोग अकाउंट पे सिंपली क्लिक कर दोगे। क्लिक करने के बाद अकाउंट पे आपको यहाँ पे बहुत सारा चीज़ होता है, personal information, your activity, saved, close friend, language caption, contact sync और लिंक अकाउंट और सेलुलर डेटा यूज़। तो यहाँ पे आपको जो डेटा यूज़ का ऑप्शन आता है इसको क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है डाटा सेवर का। तो यहाँ पे आप लोग इसे इनेबल कर लोगे तो आपका जो डेटा है वो सेव होके और बहुत अच्छे से चलेगा और ज़्यादा आपको डेटा खर्च भी नहीं करना होगा। और यहाँ पे अगर हाई रेजोल्यूशन मीडिया है तो यहाँ पे आप लोग इसे क्लिक करके नेवर भी कर दोगे तो नहीं होगा, या फिर अगर आप लोग वाईफाई ओनली करते हो तो सिर्फ वाईफाई पे ही आपको हाई रेजोल्यूशन मीडिया दिखेगा, या फिर अगर आप लोग चाहो तो सेलुलर और वाईफाई दोनों कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं सिंपली वाईफाई ओनली कर सकता हूँ, अगर आप लोग चाहो तो इसे नेवर भी कर सकते हो। तो ऐसा करने के बाद आप लोग बहुत ज़्यादा अपना डेटा बचा पाओगे और आपका जल्दी जल्दी डेटा खर्च नहीं होगा। और यहाँ से आप लोग जितना चाहो उतना आराम से INSTAGRAM को यूज़ कर सकते हो और उससे आप लोग अपना डेटा बर्बादी को बचा सकते हो डाटा सेवर ऑन करके। तो उम्मीद करता हूँ ये सेटिंग करने के बाद आप लोग अपना डेटा सुरक्षित कर पाओगे और आराम से बहुत ज़्यादा देर तक आप लोग नेट यूज़ कर पाओगे।